अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel zero to hero. आज हम बात करेंगे पार्ट नंबर टू की। इसमें हम देखेंगे कि हम जो हमारे टेबल्स वगैरह हैं उनको कैसे ऐड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं कि टेबल ऑफ कंटेंट के लिए हमें क्या करना है। हमें एक प्लगइन को यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हमें टेबल ऑफ कंटेंट जो है इस तरीके से आपको दिख रही है यहाँ पे, ये टेबल ऑफ कंटेंट अगर आपको उसको यूज़ करना है, अगर शो करवाना है तो बेसिकली आपको एक प्लगइन का यूज़ करना पड़ेगा। वो प्लगइन मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से आप प्लगइन को इंस्टॉल करते हो। यहाँ पे हम एडमिन वाले सेक्शन में आ गए हैं, ठीक है। यहाँ पे प्लगइन्स के लिए आपको पता है क्या करना होता है। आपको यहाँ पे प्लगइन्स में जाना है और ऐड न्यू में जाना है आपको, और यहाँ पे इस प्लगइन का नाम है टेबल ऑफ कंटेंट, ठीक है। हम लोग यहाँ पे सीधा सर्च प्लगइन पे जाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे टेबल ऑफ कंटेंट, ठीक है। तो यहाँ पे इजी टेबल ऑफ कंटेंट है, यहाँ पे आपको इनका प्लगइन दिख रहा है। इसको आप देखो, हम इसको कर लेंगे इंस्टॉल। तो ये ऑटोमेटिकली ये बहुत सारी चीज़ें कर देती है हमारे लिए। हमें कुछ सेटिंग्स हैं उनको करना पड़ता है। पहले आप करेंगे इसको इंस्टॉल, उसके बाद आप करेंगे इसको एक्टिवेट। और अब ये प्लगइन जो है एक्टिवेट हो गई है आपकी। तो अब यहाँ पे आपको पहुँचना है सीधे ही इजी टेबल ऑफ कंटेंट पे, ठीक है। उसकी सेटिंग में प्लगइन्स में इजी टेबल ऑफ कंटेंट की सेटिंग्स है, वहाँ पे आपने जाना है और यहाँ पे आपको देखना है कि इनेबल स्पोर्ट्स वगैरह सारे जो फिल करने हैं। लेकिन यहाँ पे ऑटो इंसर्ट जो है वो आपने करना है पोस्ट में, उसको भी ओके कर देना है, टिक कर देना है। बाकी चीज़ें इसको ऐसे ही रखते हैं। इसमें आप कलर थीम वगैरह देना चाहते हो आप दे सकते हो। ग्रे मैं रख लेती हूँ यहाँ पे, यहाँ पे कस्टम भी कर सकते हो, जो भी है आप ब्लैक वाइट कुछ भी, ग्रे थीम वाइट डिफ़ॉल्ट जो भी है, इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने की आपको ज़रूरत नहीं है। मतलब जो आपका दिल चाहे आप कर सकते हो। कितनी हेडिंग्स हमें शो करवानी है ये भी आप देख लो। अभी देखना यहाँ पे बहुत ही अट्रैक्टिवली मतलब हमें टेबल ऑफ कंटेंट बना के दे देगा। हम कर देते हैं इसको save images, sorry save changes कर देते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे चेंजेस जो है हमारी सेव हो गई हैं। अब हमें सीधे वापस जाना है अपनी पोस्ट के ऊपर और हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें रिफ़्रेश करना है एक बार इसको। हम आप इसको यहाँ पे रिफ़्रेश कर सकते हो, ठीक है। हार्ड रिफ़्रेश के लिए आप कंट्रोल और मतलब आर भी दबाते हो, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो इस चीज़ को भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पैराग्राफ के बाद आपको यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट दिख रहे हैं। टेबल ऑफ कंटेंट क्या है, बेसिकली ये एक इंडेक्स की तरह होता है, ये थोड़ा सा अच्छा भी लगता है। ये SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा होता है। मतलब यहाँ पे प्रॉपरली स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हो आप यहाँ पे, ठीक है। SEO के पॉइंट से भी अच्छा है। तो आप यहाँ पे देखो बड़ी आसानी से आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप किसी भी चीज़ के ऊपर क्लिक करोगे, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करो, यहाँ पे पहुँच जाओगे आप। तो ये जो यूज़ पॉइंटर्स वगैरह हैं, इनको बेसिकली हमने रिमूव करना है क्योंकि ये जो रिक्वायर्ड नहीं है। तो ये यहाँ पे चीज़ें मतलब यूज़ पॉइंटर्स वगैरह इनको यहाँ पे हम लोगों ने समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रखा है कि हम पॉइंटर्स वगैरह को यूज़ करेंगे। अगर आप चाहो तो इसको वापस एलिमेंटर में जाके एडिट वगैरह इसको कर सकते हो, राइट, ठीक है। इस तरीके से हम जो है टेबल ऑफ कंटेंट को आ, मतलब जो है लगाते हैं अपने ब्लॉग पोस्ट के ऊपर और इसी तरह से हम अपने कंटेंट को लिखते हैं।
तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा, अब हमने फीचर्ड इमेज जो है उसको यूज़ नहीं किया है। अगर आप चाहो तो आप फीचर्ड इमेज को भी यूज़ कर सकते हो, जैसे इसी वाली इमेज को अगर हम लोग यूज़ करना चाहें तो हम इस इमेज को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये इस इमेज को हम यूज़ कर सकते हैं, या चाहें तो दूसरी इमेज जो है वो भी हम ले सकते हैं। तो एक बार हम वापस देख लेते हैं इस चीज़ को कि फीचर्ड इमेज जो है वो ले लेते हैं यहाँ से हम। डिजिटल मार्केटिंग कोई भी एक यहाँ पे जनरल सी इमेज मैं ले रही हूँ, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में से कोई भी मतलब नेम से ले लो आप, ठीक है। ठीक है, और हम यहाँ पे इमेजेस ले लेंगे इसकी। यहाँ पे आपने क्या करना है, हम यहाँ से इस इमेज को उठा लेते हैं, इस इमेज को सिलेक्ट कर लेते हैं हम, और इस इमेज को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। अब हमने इसे सेव कर लिया और सेव इमेज एज, इसको हम डेस्कटॉप के ऊपर इसको सेव कर लेंगे, डिजिटल मार्केटिंग डेस्कटॉप के ऊपर, ठीक है। अब ये जो है हमारी इमेज यहाँ पर सेव हो गई है। अब हमने क्या करना है, वापस आना है, पोस्ट के ऊपर हमने आना है और हेयर it is, यहाँ पे ऑल पोस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे हम। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखो हमारी जो ये पोस्ट है, ये जो हमने क्रिएट की थी, इस पोस्ट को हम एक बार दोबारा से ओपन करेंगे। जैसे हम इसको ओपन करेंगे, इसके जो हमारी चीज़ें हमें इसमें करनी है, जैसे फीचर्ड इमेज वगैरह लगानी है या परमा लिंक भी हमें यहाँ पे यूज़ करने हैं, उसको भी हमें करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम बैक टू वर्डप्रेस एडिटर में जाते हैं और हम देखते हैं कि इसको हम कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको व्यू पोस्ट जो है ना कंटिन्यू करने के बाद व्यू पोस्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हमें इस तरह से कुछ पोस्ट दिखाएगा, ठीक है। हम इसको देख लेते हैं एक मिनट, ये आप देख सकते हैं, हाँ इस तरह से हमारे सामने पोस्ट आ रही है कि हमने इसमें जो मार्केटिंग का टाइटल पहले सेट किया था, इंडिया पाकिस्तान जो मर्ज़ी आप लिखें, वही टाइटल आपको यहाँ पर यूआरएल में दिखेगा, वही चीज़ आपको यहाँ पे दिखेगी। अगर आप इसको ऊपर देखोगे, जैसे ही हम टैब के ऊपर जा रहे हैं, वही चीज़ सेम एज इट इज़ आपको वहाँ पे दिखेगी। तो ये जो है हमारा पोस्ट हमने की थी, लेट लेट से कि यहाँ पे चेंजिंग्स हैं जो हम सेटिंग्स में जाएंगे, यहाँ पे हम देखेंगे कि साइड पे आपने राइट कॉर्नर पे क्लिक करना है, वहाँ पे सेटिंग्स होंगी, सेटिंग्स पे आप जाएंगे, साइड वाली चीज़ें आपके पास आ जाएंगी। आपको फीचर्ड इमेजेस में जाना है और आपने सेट करना है अपनी फीचर्ड इमेज को। लेट्स सी हमने यहाँ पे कोई नई इमेज डाउनलोड कर, करनी है या की है तो हम उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो डेस्कटॉप पे जाके आप यहाँ से अपनी जो है ना अपनी वहाँ पे हमारी जो फाइल हमने सेव की है हम उसको वहाँ से उठा लेंगे और उसके बाद हम उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद लोड कर लेंगे। डिपेंड करता है कि साइज़ क्या है इमेज की, जितना बड़ा साइज़ होगा उतना टाइम लगेगा। उसके बाद हम उसको सेट कर देंगे फीचर्ड इमेज। उसके बाद हमें अपडेट करना नहीं भूलना है, तभी जो हमारा जो blog है ये वो लाइव होगा। तो ये जो है मैंने यहाँ पे इसको अपडेट कर दिया। अब मैं करती हूँ व्यू पोस्ट। अब हम देखते हैं कि हमारी पोस्ट जो है वो किस तरीके से दिखती है। बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेगी क्योंकि इसमें फीचर्ड इमेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अब हमारी जो फीचर्ड इमेज है वो यहाँ पर आ गई है, टेबल ऑफ कंटेंट भी आ गया है। बाकी कंटेंट आप किस तरह से लिखना चाहते हैं, बीच में आप कौन सी इमेजेस मेंशन करना चाहते हैं, क्या आप इसमें ऐड करना चाहते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है, राइट।
अब अगर हम blog के ऊपर जाएँ तो हम उसे देखते हैं कि हमें किस तरीके से दिखाई देगा। हम वापस आ जाते हैं blog के ऊपर, वो सारी चीज़ें हमें दिखाई देंगी जो पहले से हमने पोस्ट बना रखी थी। एक पोस्ट ये हो गई हमारी, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है और इन चीज़ों को आप बड़ी आसानी से देख सकते हो। जो फॉर्मेटिंग हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ किया, कीवर्ड कहाँ पे रखना है और फीचर इमेज हमें लगानी है, उसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट हमें लगाने हैं और हमें कंटेंट लिखने हैं अपने। तो इस कंटेंट को हमने किस तरीके से डिवाइड किया, पैराग्राफ्स में, हेडिंग्स में, सब हेडिंग्स में, एच वन में, टू में, थ्री में, इन सारी चीज़ों को भी आपको देखना है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंटेंट हमने नहीं ऐड किया है क्योंकि जो हमारा पर्पज़ है इसका स्ट्रक्चर समझाने का था, ये नहीं था कि इसके अंदर हम कौन से पॉइंट लिख रहे हैं। तो इसके अंदर भी हमें बहुत सारी चीज़ें उनको मेंशन करना है। तो अभी आपको इस बात की समझ आ गई होगी कि हम पोस्ट किस तरीके से करते हैं। अब On-page SEO के व्यू से हमारी कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट वो हम देखते हैं। सपोज़ कीवर्ड्स की हम बात करें, स्टार्टिंग में हमने कीवर्ड चूज़ किए हैं, जैसे स्कोप ऑफ डिजिटल मार्केटिंग हमारा कीवर्ड है सपोज़, तो हम इसको सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद जब हम कंट्रोल एफ करके इसको सर्च करेंगे तो हमारे पास ये देखिए सारे हाईलाइट हो जाएंगे, scope of digital marketing, scope of digital marketing, ये सारा का सारा हमारे पास आ रहा है for freelancers, for students, housewife. तो हमने कई बार इस वर्ड को यूज़ कर लिया है, ठीक है। तो हमारा जो कंटेंट है उसमें हमने जो कीवर्ड है जिसको हम, जिस पे, जिसके ऊपर हम रैंक करना चाह रहे हैं या हम चाहते हैं हमारी पोस्ट शो हो, उस कीवर्ड को हमें प्रॉपरली यूज़ करना होता है अपने पूरे blog के अंदर। वही काम हमने किया है इसमें, तो प्रॉपरली हमने यूज़ किया है। इस चीज़ को आप इग्नोर करो यहाँ पे कि स्कोप ऑफ डिजिटल मार्केटिंग यहाँ पे है वो because of table of content आ रहा है। बाकी का जो यहाँ पे मेंशन है या आ रहा है स्कोप ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, वो हमने यहाँ पे जो मेंशन किया आपको दिख रहा होगा। आपने क्या करना है, इन्हीं हेडिंग्स के अंदर भी आपने स्ट्रक्चरिंग प्रोवाइड करने के बाद जो हेडिंग्स दी हुई हैं इनके अंदर भी आपको प्रॉपर कंटेंट को रखना है, लिखना है जैसे मैंने लिख रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपना blog कंटेंट बना सकते हैं। इस तरीके से आप रेगुलरली अपना जो blog पोस्ट है वो कर सकते हैं। तो ये हमारा एक पार्ट हुआ। अभी हमारी बहुत सारी चीज़ें लेफ्ट हैं। अभी भी हमने योस्ट प्लगइन जो है उसको हमने नहीं इंस्टॉल किया, उसके ऊपर हमने नहीं काम किया। अभी हमने table of table of content और जो हमारी blog पोस्ट है उसको लिखना सीखा है कि हम किस तरीके से लिखेंगे। एक और चीज़ जो आपको ध्यान में देनी है, कहीं पे दरमियान में अगर इमेजेस वगैरह यूज़ नहीं की हैं तो बट आपको यूज़ करनी है। यहाँ पर आप देखो तो आपको प्रॉपर इमेजेस वगैरह यूज़ करनी है क्योंकि इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। इस तरीके से आप अपने blog पोस्ट को अच्छे से लिख सकते हो, उसको क्रिएट कर सकते हो और इन सारी चीज़ों का ध्यान रख सकते हो। तो इस पार्टिकुलर वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट जो हमारी वीडियो है उसमें हम टाइटल डिस्क्रिप्शन की जो बात है, योस्ट प्लगइन की बात है, उसको हम अच्छे से करेंगे, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम देखेंगे कि कैसे वो हमारी हेल्प कर सकता है।